सब्सक्राइब कीजिए द परफेक्ट क्लासेस चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
Hello student, the perfect classes में आप सभी का स्वागत है। शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की वर्कशीट जो ASSESMENT वर्कशीट टू है उसे डिस्कस करेंगे। 31 अगस्त 2021 की क्लास एट्थ की विषय सामाजिक विज्ञान है। तो स्टार्ट करते हैं बच्चों। वर्कशीट स्रोत आधारित प्रश्न। नीचे दिए गए स्रोत को ध्यानपूर्वक पढ़िए और दिए गए प्रश्न संख्या एक से चार के सही उत्तर वाले विकल्प को गोले को पेंसिल से काला कीजिए और प्रत्येक प्रश्न का एक अंक है। तो पढ़ते हैं पहले इसे। मुगल बादशाहों में औरंगज़ेब आखिरी शक्तिशाली बादशाह थे। उन्होंने वर्तमान भारत में एक बहुत बड़े हिस्से पर नियंत्रण स्थापित किया। 1707 में उनकी मृत्यु के बाद बहुत सारे मुगल सूबेदारों और बड़े बड़े ज़मींदारों ने अपनी क्षेत्रीय रियासतें कायम कर ली। जैसे जैसे विभिन्न भागों में ताकतवर रियासतें सामने आने लगी, दिल्ली अधिक दिनों तक प्रभावी केंद्र के रूप में नहीं रह सकी। इधर 18वीं सदी के उत्तरार्ध तक राजनीतिक क्षितिज पर अंग्रेज़ों के रूप में एक नई ताकत उभरने लगी थी। 1600 ईस्वी में ईस्ट इंडिया कंपनी ने इंग्लैंड की महारानी एलिजाबेथ प्रथम से पूरब में व्यापार का चार्टर हासिल किया। इसके अनुसार कंपनी को पूरब में व्यापार का एक अधिकार मिल गया, यानी इंग्लैंड की कोई और कंपनी इस इलाके में ईस्ट इंडिया कंपनी से होड़ नहीं कर सकती थी। इसके द्वारा कंपनी समुद्र पार जाकर नए इलाकों को खंगाल सकती थी। वहाँ से सस्ती कीमत पर चीज़ें खरीदकर उन्हें यूरोप में ऊंची कीमत पर बेचकर मुनाफा कमा सकती थी। तो प्रश्न उत्तर करते हैं। प्रश्न नंबर वन है, शक्तिशाली मुगल शासकों में आखिरी मुगल शासक कौन था? जो आखिरी शक्तिशाली मुगल शासक था वो था औरंगजेब। ठीक है बच्चों, इसे मैंने टिक भी कर दिया और सामने का बॉक्स भी फिल कर दिया। इसे आप पेंसिल से गोला करके ब्लैक कर लेना। प्रश्न नंबर दो है, मुगल सम्राट औरंगजेब की मृत्यु के बाद कुछ शक्तिशाली क्षेत्रीय राज्यों का उदय हुआ क्योंकि परवर्ती मुगल शासक कमजोर थे, क्षेत्रीय शासक शक्तिशाली हो गए। ए और बी दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो आप इस पर टिक करेंगे ए और बी दोनों। प्रश्न नंबर तीन है, पूर्व से व्यापार का एक अधिकार चार्टर के द्वारा ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने व्यापार का अधिकार प्राप्त किया था। भारत से, यूरोप से, संयुक्त राज्य अमेरिका से, मैक्सिको से। तो इसका आंसर रहेगा भारत से। प्रश्न नंबर चार है, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को पूर्व से व्यापार का एक अधिकार किससे प्राप्त हुआ? महारानी एलिजाबेथ फर्स्ट, सेकंड, महारानी विक्टोरिया, इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर है महारानी एलिजाबेथ फर्स्ट। प्रश्न नंबर पाँच, ये दो दो नंबर के हैं, पाँच छः सात। ठीक है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। प्रश्न नंबर पाँच में है, किन्हीं दो भारतीय राज्यों के नाम लिखिए जिन्हें हड़प की नीति के तहत ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपने में मिला लिया। तो दो राज्यों के नाम है सतारा और झांसी।
प्रश्न नंबर छः है। तो बच्चे प्रश्न नंबर पाँच छः सात दो दो नंबर के हैं, आठ और नौ तीन नंबर के हैं, तीन तीन नंबर के और दसवां चार नंबर का है। तो करते हैं। ये देखिए क्वेश्चन नंबर छः है, यहाँ पर मैंने क्वेश्चन शॉर्ट में लिख दिया, आप देख लेना। मराठा संघ में पेशवा की क्या भूमिका थी? तो इसका आंसर होगा, ये आंसर है इसका। आंसर सिक्स, मराठा साम्राज्य के प्रधानमंत्रियों को पेशवा, मराठी पेशवे कहते थे। राजा के सलाहकार परिषद अष्टप्रधान के सबसे प्रमुख होते थे। राजा के बाद इन्हीं का स्थान आता था। अब प्रश्न नंबर सात देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सात यहाँ लिखा हुआ है, अंग्रेज गवर्नर जनरल वॉरेन हेस्टिंग्स के द्वारा किए गए किन्हीं दो प्रशासकीय सुधारों को लिखिए। तो आप लिखेंगे प्रशासनिक सुधार। प्रशासनिक सुधार के अंतर्गत वॉरेन हेस्टिंग्स ने सबसे पहले सत्रह सौ बहत्तर में कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स के आदेश अनुसार बंगाल से देद शासन प्रणाली की समाप्ति की घोषणा की और बंगाल के प्रशासन को पुनर्गठित करने का प्रयास किया। ये हो गया आपका आंसर नंबर सेवन। ठीक है, आप क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं। क्वेश्चन नंबर एट ये रहा आपका, बक्सर की लड़ाई सत्रह सौ चौंसठ का क्या महत्व था? तो ये आंसर नंबर एट आप लिखेंगे, बक्सर का युद्ध बाईस तेईस अक्टूबर सत्रह सौ चौंसठ में बक्सर नगर के आसपास ईस्ट इंडिया कंपनी के हेक्टर मुनरो और मुगलों तथा नवाबों की सेनाओं के बीच लड़ा गया था। लड़ाई में अंग्रेज़ों की जीत हुई और इसके परिणाम में पश्चिम बंगाल, बिहार, झारखंड, उड़ीसा और बांग्लादेश का दीवानी और राजस्व अधिकार अंग्रेजी कंपनी के हाथ में चला गया, अंग्रेज कंपनी के हाथ में चला गया। तो ये हो गया प्रश्न नंबर आठ का उत्तर। ठीक है, अब ये है प्रश्न नंबर नाइन। देखिए इसका प्रश्न नंबर यहाँ लिख दिया मैंने नीचे। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा बनाई गई सहायक संधि के प्रावधानों का वर्णन कीजिए। तो इसका आंसर आप लिखेंगे, यह है आंसर नंबर नाइन। बड़े राज्य अपने राज्य में अंग्रेजी सेना रखेंगे जिसकी कमान अंग्रेज अधिकारियों के हाथों में होगी, जबकि सेना का खर्च राज्य को उठाना होगा। राज्यों को अपने राज्य की राजधानी में एक अंग्रेज अंग्रेजी रेजिडेंट रखना अनिवार्य होगा। राज्य कंपनी की अनुमति के बिना किसी यूरोपीय को अपनी सेवा में नहीं रखेंगे। ठीक है, अब question number ten. Question number ten है बच्चों, पूर्व के साथ व्यापार के एक अधिकार चार्टर से ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को किस प्रकार फायदा हुआ स्पष्ट कीजिए। तो इसका आंसर आप लिखेंगे, यह है आंसर नंबर टेन। जहांगीर ने ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ एक व्यापारिक समझौते पर हस्ताक्षर किए। समझौते के तहत कंपनी और ब्रिटेन के सभी व्यापारियों को उपमहाद्वीप के प्रत्येक बंदरगाह और खरीदने प्रत्येक बंदरगाह खरीदने तथा बेचने के लिए जगह जगहों के इस्तेमाल की इजाज़त दी गई। ये हो गया आपका आंसर नंबर टेन। तो वर्कशीट हो गई कंप्लीट बच्चों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.